अब मार्केट से लाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। आप इस महंगी और टेस्टी रेसिपी को सिर्फ एक कटोरी सूजी से घर पर ही बना सकते हैं, बिना दिक्कत के साथ, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना पाएंगे और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। तो देखिए इसे बनाने के लिए ली है मैंने एक कटोरी सूजी। अब आप जितनी मात्रा में बनाना चाहते हैं आप सूजी उसके हिसाब से ले सकते हैं। आप सूजी आप मोटी या फिर बारीक जैसे भी लेना चाहते हैं आप इसके लिए ले सकते हैं। अब ये देखिए इसके बाद ना इसमें थोड़ा सा डाल लेना है इलायची पाउडर, इससे ना इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। इसके साथ ही इसमें थोड़ा सा डाल लेना है नमक, मतलब नमक ज़्यादा नहीं डालना, सिर्फ थोड़ा सा ही नमक डाल लेना है। अच्छे से इसको कर लेना है मिक्स। अब देखिए मैंने एक गिलास दूध लिया है। अब ना इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इसका ना आटा लगा लेना है। अब ना दूध एकदम से नहीं डाल देना, थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इसका इस तरह से पतला सा आटा लगा लेना है, मतलब स्टार्टिंग में इसे पतला रखना है और 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। अब ये देखिए इसमें कितना थोड़ा सा दूध लगा है, मतलब आपको इस आटे को लगाने के लिए बहुत थोड़ा सा ही दूध लगेगा। इस तरह से अगर 10 मिनट के लिए ना सूजी को थोड़ा रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं ना, तो जो सूजी है बहुत अच्छे से फूल जाती है, मतलब इसका दाना ख़त्म हो जाता है और सूजी जो है वो बहुत ज़्यादा परफेक्ट तरीके से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है। अब देखिए मैंने हाथ पे थोड़ा सा इस तरह से तेल लगा लिया है जिससे ये सूजी चिपके ना। देखिए इसके बाद ना इसकी इस तरह से लोई बना लेनी है। अब ये जो लोई है मैंने थोड़ी बड़े साइज़ की लोई ली है, तो आपको भी ना बिल्कुल इस तरह से ही इसकी लोई बनाकर तैयार कर लेनी है, बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल गोल गोल। अब देखिए इसके बाद ना इसे डायरेक्ट तवे पर रख देना है। तवे को थोड़ा सा गर्म कर लेना है, मतलब मीडियम गर्म कर लेना है, बहुत ज़्यादा हाई से बिल्कुल नहीं करना। लोए को ना तवे पर इस तरह से रखकर धीरे धीरे हाथ से इस तरह दबाते हुए इसे इस तरह से पतला कर लेना है। इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना, थोड़ा मोटा ही रखना है। इसके बाद ना इस तरह से इसमें होल कर लेने हैं। अब अगर तवा ज़्यादा गर्म हो जाता है ना तो आप ये काम किसी और चीज़ से कर सकते हैं जिससे इस तरह से इसमें होल हो जाए। अच्छे से होल कर लेने के बाद इनमें इस तरह से घी या फिर तेल डाल लेना है। अब आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं जो भी आपके पास हो, पर अगर आप इसमें घी डालते हैं ना तो इसका जो टेस्ट है वो बहुत बढ़िया आएगा। अब देखिए इसे दोनों तरफ से पलटते हुए ना बहुत अच्छे से पका लेना है। जितना अच्छे से आप इसको पकाएंगे ना तो जो हम रेसिपी बना रहे हैं उसका खाने में उतना ही ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आएगा। इसको अगर अच्छे से नहीं पकाया जाएगा ना तो जो रेसिपी बना रहे हैं उसका खाने में बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा। तो ना इस बात का खास ध्यान रखना है, इसे बहुत अच्छे से पका लेना है, इसको बिल्कुल भी कच्चा नहीं छोड़ना। अब ये देखिए इसको इस तरह से पलटते हुए दोनों तरफ से बढ़िया से सेक लेना है। अब देखिए जो इसका कलर है कितना बढ़िया से आ गया है, ये बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। मैंने दोनों तरफ से इसे पलटते हुए बहुत बढ़िया से सेक लिया है, तो आपको भी ना बिल्कुल इस तरह से इसको अच्छे से सेक कर तैयार कर लेना है। अब ये देख लो मैंने इसको सेक कर तैयार कर लिया है और ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, तो ना इसको पहले थोड़ा ठंडा कर लेना है। और जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए ना इसके बाद ना इसके इस तरह से टुकड़े कर लेने हैं। देखिए इसके ना बहुत ज़्यादा बड़े टुकड़े बिल्कुल नहीं करने, इसके ना छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं। मतलब आप छोटे जितने भी करना चाहे कर सकते हैं, पर आपको इसके इतना जो टुकड़े हैं बड़े बिल्कुल नहीं करने। इसके बाद ना एक ग्राइंडिंग जार ले लेना है और इन सभी टुकड़ों को ना इसमें डालकर बहुत ज़्यादा बारीक ग्राइंड कर लेना है।
अब आपको एक ख़ास बात का ध्यान रखना है, जब आप इसको ना इस तरह से ग्राइंड करें ना तो जो ये रोटी है ये गर्म बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। जब रोटी ठंडी हो जाए ना उसके बाद ही आपको ग्राइंड कर लेना है। अब ये देखिए मैंने इसे कितने अच्छे से ग्राइंड किया है, इसमें एक भी दाना नहीं है, तो आपको भी ना बिल्कुल इस तरह से ही कर लेना है। ये कितना ज़्यादा दानेदार बनकर तैयार हुआ है, जैसे बिल्कुल सूजी होती है ना, बिल्कुल उस तरह का ये दानेदार बनकर तैयार हो गया है। और ये देखने में भी कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, क्योंकि मैंने इसे बहुत अच्छे से पकाया था। तो आपको भी ना बिल्कुल इस तरह से बनाकर तैयार कर लेना है। अब ये देखिए मैंने एक कटोरी यहाँ चीनी ली है, तो मतलब जिस कटोरी से मैंने सूजी ली थी ना उसी कटोरी से नाप कर मैंने ये एक कटोरी चीनी ली है। और इस एक कटोरी चीनी में ना मैंने आधी कटोरी पानी डाला है। इसके बाद देखिए इसे चलाते हुए अच्छे से पका लेना है, मतलब जब तक कि जो चीनी अच्छे से घुल ना जाए। अब ना इसकी बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी बनाकर तैयार बिल्कुल नहीं करनी, इसे ना सिर्फ इतना ही पका लेना है जिससे कि जो चीनी घुल जाए और हल्की सी चिपचिपी चाशनी बनकर तैयार हो जाए, जैसे बिल्कुल गुलाब जामुन की होती है ना, बिल्कुल उस तरीके से। इसके बाद ना मैंने थोड़ा सा इसमें ये फूड कलर डाल दिया है, जिससे कि जो हम रेसिपी बना रहे हैं उसका देखने में कलर बढ़िया सा आए। अब आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद देखिए जब चाशनी हल्की सी चिपचिपी हो जाए और चीनी घुल जाए तो इसमें ना जो सूजी की रोटी का मिक्सचर पीस के रखा हुआ था ना वो इसमें मिला लेना है और इसे ना बराबर चलाते रहना है जब तक कि अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। अब ना आप इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। मिल्क पाउडर डाल लेने से ना जो मिठाई हम बना रहे हैं वो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी, मतलब ऐसी लगेगी खाते टाइम जैसे कि मावे की मिठाई होती है ना, बिल्कुल उस तरह की। अब देखिए इसे बराबर चलाते हुए जब तक पका लेना है जब तक कि जो ये मिक्सचर है बर्तन ना छोड़ दे और इस तरह से एक जगह इकट्ठा ना हो जाए। अब देखिए आप जिस भी बर्तन में इसको सेट करने वाले हैं उसमें ना घी लगाकर आपको पहले से ही तैयार रख लेना है। घी लगाकर अगर मिठाई सेट करने के लिए छोड़ते हैं ना तो मिठाई ना बहुत आसानी से निकल जाती है और बर्तन में चिपकती नहीं। इसके बाद इसे अच्छे से फैला लेना है, मतलब मोटे या फिर पतले साइज़ में जैसे भी आप मिठाई के पीस बनाना चाहते हैं आप उस तरह से इसको फैला सकते हैं। अब देखिए इसको आप आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। आधे घंटे में ही ना ये मिठाई बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी, नहीं तो अगर आप इसको बाहर रखते हैं ना तो आपको दो तीन घंटे के लिए इसको बाहर छोड़ना पड़ेगा, उसके बाद ये मिठाई अच्छे से सेट हो जाएगी। अब देखिए आप सूजी को डायरेक्ट भून कर उस तरीके से मिठाई बना सकते हैं, पर अगर आप उस तरीके से मिठाई बनाएंगे ना तो जो मिठाई है उसके ख़राब होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर आप इस तरीके से मिठाई बनाएंगे तो आप पहली बार में ही बहुत ज़्यादा परफेक्ट तरीके से मिठाई बना पाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।